परिचय अमन की उम्र आठ साल है और वो बहुत ही शरार्ती है। आज विज्ञान के टीचर ने अमन की क्लास को कैमिस्ट्री की लैप में ले जाने का वादा किया है ताकि कुछ प्रयोग किये जा सकें। लैप में पहुँचने के बाद आमन अपने ग्रुप से अलग हो जाता है। जहां उसे फस्ट एड दी जाती है। इस पार्ट में आप उन नियमों के बारे में जानेंगे जिनका पालन एक सुरक्षित जिन्दगी चीने के लिए किया जाना चाहिए। आउ सीखें। निम्ने के लिए सुरक्षा नियमों की सूची बनाएं। घर के लिए, सडकों के लिए, बस के लिए, स्कूल के लिए, कक्षा के लिए। घर में सुरक्षा जीवन बेहत कीमती है। हम सुरक्षा संबंधी कुछ आसान नियम अपना कर सुरक्षित ढंग से जी सकते हैं। घर में तेजधार ओजारों, आग और बिजली से जुड़े काम करते समय हमें कुछ एतियाद बरतनी चाहिए। चाकू, कैंची और ब्लेट ऐसे उपयोगी आउजार हैं जो काटने, कुतरने और तेज करने के काम आते हैं। लेकिन इनके जर्ये कोई चोट ना लग जाए या कोई दुरघटना ना हो जाए ये सुनिश्यत करने के लिए निम्न नियम अपना आएं। तेज धार वाले आउजारों को बच्चों की पहुंच से दूर रखा जाना चाहिए। इनका स्तिमाल बच्चे तभी करें जब बड़े उनकी देखरे कर रहे हों। आग इनसानों की जिंदगी में एक महत पून भूमी का निभाती है। आग हमें रोशनी देती है और हम इस पर खाना पकाते हैं। इससे जुड़ी कोई दुरघटना टालने के लिए निम्न नियम अपनाएं। जोलन शील चीजों के नस्ती माचिस ना चलाएं। माचिस और लाइटर जैसी चीजों को बच्चों की पहुंस से दूर रखा जाना चाहिए। बिजली इनसान की सबसे अच्छी दोस्त होती है। लेकिन अगर बिजली और बिजली से चलने वाले उपकरणों का लापरवाही से इस्तेमाल किया जाए तो गंभीर दुरघटना हो सकती हैं। ऐसी दुरघटनाओं से बचने के लिए निम्न नियम अपनाएं। जब प्लक पॉइंट इस्तिमाल ना हो रहे हों तो उन्हें ठक दें। स्विच और सौकिट को गीले हाथों से नाचुएं। बिजली के तारों को खुला ना छोड़ें। सडकों पर सुरक्षा सडक परिवहन दूरियों की बाधा को खत्म करके फ्यापार को बढ़ावा देता है। लेकिन अगर यातायात के नियमों का पालन ना किया जाए। तो सडके पैदल चलने वाले लोगों के लिए खतननाग हो सकती हैं। सडकों पर सुरक्षित रहने के लिए निम्न नियम अपनाएं। केवल फुटपात पर ही चलें। सडकों को पार करने के लिए जिबरा क्रॉसिंग का इस्तिमाल करें। सडक तभी पार करें जब ट्रैफिक लाइट लाल हो जाए। सडक पार करने से पहले दाई तरफ देखें। उसके बाद बाई तरफ देखें। और फिर दाई तरफ देखें। और उसके बाद अगर कोई वहन ना आ रहा हो तभी सडक पार करें। बस में सुरक्षा बसे लोगों को एक जगा से दूसरी जगा ले जाती है सुरक्षा से जुड़े कुछ ऐसे नियम होते हैं जिनका इस्तिमाल बस का इस्तिमाल करते समय किया जाना चाहिए बस में चड़ने के लिए लाइन में खड़े हों ना तो लाइन तोड़ें और ना ही लाइन में खड़े अन्ने लोगों को धका दें चलती हुई बस में ना तो चड़ें और ना ही उतरें चलती हुई बस से बाहर ना जुकें और ना ही अपने हाथ और सेर उससे बाहर निकालें स्कूल में सुरक्षा स्कूल एक ऐसी जगा है जहां आप चीजों को आपस में बांटना और सहयोग करना सीखते हैं जब आप स्कूल में हों तो खेलों के नियमों को ना तोड़ें खेल के दौरान हुडदंग ना मचाएं कक्षा में सुरक्षा कक्षा और प्रयोकशाला सीखने वाले स्थान हैं जब आप कक्षाओं और प्रयोकशाला में हों तो इधर उधर ना तोड़ें और डेसक पर ना चड़ें टीचर की अनुमती के बिना किसी भी रसायन या लवण को ना तुछुएं ना चकें और ना ही सूंगें हमने क्या चर्चा की? दुरघटनाओं को टालने के लिए सुरक्षा नियमों का पालन किया जाना चाहिए चाको, कहची, आग और बिजली का इस्तिमाल करते समय एतियाद बढ़ती जानी चाहिए सड़क दुरघटनाओं से बचने के लिए ट्रैफिक नियमों का पालन किया जाना चाहिए बस में चढ़ते और उससे उदरते समय नियमों का पालन किया जाना चाहिए स्कूल और कक्षा में दुर घटनाओं और चोटों से बचने के लिए सुरक्षा नियमों का पालन किया जाना चाहिए